तो हेलो एवरीवन, welcome और welcome back to my channel Mercy Singh. और आज हम बात करेंगे pg entrance के बारे में। तो pg entrance होने का बहुत ही ज़्यादा चांसेस रहता है जुलाई महीने को, क्योंकि जुलाई महीने को समर वेकेशन होता है और बहुत सारे सेमेस्टर्स का एंड टर्म एग्ज़ाम भी हो चुका होता है। तो उसके बाद हम लोग पीजी के लिए या फिर यूजी के लिए हम लोग अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि एचएस का भी एग्जामिनेशन का रिज़ल्ट निकल जाते हैं। तो जुलाई महीने से बहुतों का एंट्रेंस होता है और Admission प्रोसेस भी स्टार्ट होता है।
आज हम बात करेंगे Guwahati university PG entrance test के बारे में। तो 2023 जो ये साल का Admission प्रोसेस जो स्टार्ट होगा तो कब होने का चांसेस है, एंट्रेंस का फॉर्म फिलअप कब होगा, फिर एक क्वेश्चन आया है कि एंट्रेंस के लिए syllabus क्या-क्या रहेगा। तो मैं एक बात बता देती हूँ, जो भी आप लोग सब्जेक्ट चूज़ करके एग्जामिनेशन देने के लिए सोच रहे हो, जैसे आपका आसामीज मेजर था यूजी में, पीजी करना चाहते हो education में या फिर इंग्लिश में किसी और सब्जेक्ट्स में, तो आप लोग वो तो चेंज कर पाओगे, अलग सब्जेक्ट ले सकोगे पीजी में। Guwahati University के अंदर कोई भी एफिलिएटेड कॉलेज में भी ले सकते हो या फिर डायरेक्ट Guwahati University में भी पढ़ सकते हो।
तो जिनका भी Guwahati University में पीजी करने का इच्छा है, सपना है, तो आप सभी के लिए एक मैसेज है कि आप सब लोग मई महीने के लास्ट से बहुत ही ज़्यादा एक्टिव रहना है, वेबसाइट चेक करते रहना है, कभी भी नोटिफिकेशन आ सकता है। क्योंकि आप लोग पूछते रहते हो कि अगर मैंने इसको स्किप कर दिया, मतलब मैंने इस बार अप्लाई करना भूल ही गया, अप्लाई किया ही नहीं, तो मैं क्या करूँ। तो रिग्रेट करने से तो बेहतर है मई महीने से लास्ट के आ, जून महीने के फर्स्ट तक आप लोगों को पूरा एक्टिव रहना है, वेबसाइट चेक करते रहना है। तो आप लोगों को वेबसाइट में यहाँ पे नोटिफिकेशन मिलेगा Admission प्रोसेस कब स्टार्ट होगा, तो उसके लिए आप लोगों को एक्टिव रहना है। और जुलाई महीने को तो एग्जामिनेशन होगा फॉर श्योर, या फिर अगस्त के फर्स्ट वीक को।
यूजी लेवल के जो भी syllabus रहेंगे उसको पढ़ना होगा और वो भी बहुत ही बेसिक लेवल से डीप थॉरोली आपको स्टडी करना होंगे, करने पड़ेंगे, तो ही आपका क्लियर होगा। और अच्छा स्कोर करोगे तो मेरिट लिस्ट में जितना ऊपर रहेगा आपका नाम, तो Admission मिलने का चांसेस बहुत हाई हो जाता है। और नाम वेटिंग लिस्ट में भी होता है, फिर भी आप लोगों को वहाँ पे Admission के टाइम में जाना पड़ेगा, तभी आपको कभी कभार क्या होता है Admission प्रोसेस में जो पहले नाम होता है वो लोग नहीं लेते हैं, तो उसका सीट जो खाली रहता है वो वेटिंग लिस्ट से भर देते हैं। और कास्ट बहुत ही ज़रूरी है, ज़रूरी है यहाँ पे, क्योंकि अगर जनरल कास्ट का आप होते हो तो आपको मेरिट लिस्ट में बहुत ही अच्छा स्कोर करना पड़ता है, या फिर आप एस सी एस टी के हो तो आप लोगों का रिलैक्सेशन मिलेगा मार्क्स का, या फिर रिजर्वेशन कोटा रहेगा। तो अभी बात करेंगे आप लोगों का जो pg entrance syllabus, तो syllabus मैंने ऑलरेडी बता दिया है, जो भी आपका सब्जेक्ट होगा उसका यूजी syllabus पढ़ना है। और अगर इस बार पैटर्न चेंज होता है तो आप लोगों को जो syllabus मैंने बताया था बीएड का syllabus, वो भी आप लोग थोड़ा फॉलो करना, क्योंकि करंट अफेयर्स, जनरल न्यूमेरिकल एबिलिटी, वो सारा कुछ, जनरल अवेयरनेस का सारा कुछ, मतलब आप लोगों को थोड़ा बेसिक नॉलेज तो रहना पड़ेगा, ताकि अगर वो भी इंक्लूड कर दे, इसका पैटर्न चेंज हो जाए तो आप लोगों को ईजी रहेगा। तो मुझे जितना तक मालूम है मेन पेपर का बारे में ही पूछा जाता है जो जो आप सब्जेक्ट लेकर पीजी करना चाहते हो। तो डेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। मई महीना जो अभी चल रहा है इसमें आप सभी को मतलब क्या होता है, एक्टिव रहना पड़ता है। कभी कभार बहुत जल्दी नोटिफिकेशन आ जाते हैं, Admission नोटिस वगैरह कब होगा वो सब कुछ आ जाते हैं, पर हर बार नहीं होता है। पर मुझे ऐसा लग रहा है कि इस बार जल्दी ही आएगा। तो मई महीने के लास्ट से आप लोगों को पूरा एक्टिव रहना है। अगर आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो फिर भी थोड़ा बहुत आपका वेबसाइट चेक करते रहना चाहिए, तभी आप लोगों को जब भी निकलता है नोटिफिकेशन आप लोगों को पता चले। लेट मत करना, क्योंकि बहुत लोग इसको इग्नोर करते रहते हैं कि आ जाएगा तब देखेंगे जब आएगा, तो ऐसा नहीं करना है। जब भी नोटिफिकेशन मिले आप लोगों को अप्लाई करके रख देनी है। कुछ अगर गलत होता है तो करेक्शन का एक अलग सा बोर्ड रहेगा, उसमें आप लोग करेक्शन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो बात यह है कि अप्लाई करने का डेट कब तक रिलीज़ होगा, तो जून महीना जुलाई महीने के अंदर आप लोगों को अप्लाई फॉर्म फिलअप करने का आएगा। जुलाई महीने को डेट्स, एडमिट कार्ड वगैरह आएंगे और Admission का मतलब एंट्रेंस का डेट ज़्यादातर ऐसा होता है कि जुलाई महीने के लास्ट को होता है या फिर अगस्त के फर्स्ट वीक को Admission या फिर एंट्रेंस जो भी आप लोग बोलते हो उसका एग्जामिनेशन डेट दिया जाता है। और उसके बाद अगस्त महीने को ही Admission हो जाएंगे, आप लोगों को बुलाया जाएगा। मेरिट लिस्ट में जिनके भी नाम आएंगे, वेटिंग लिस्ट में जिनके नाम आएंगे उनको बुलाया जाएगा। फिर आप लोगों को उसके बाद Admission होने के बाद आप लोगों को क्लासेस भी अगस्त से ही स्टार्ट होते हैं जनरली। तो आज का वीडियो में और कुछ भी अगर मैंने इंक्लूड करना भूल गई हूँ तो आप लोग प्लीज़ comment सेक्शन में बताइए, तो मैं एक अलग सा वीडियो बना दूंगी डिटेल में।
और
pg entrance test के लिए आप लोग जो भी प्रिपरेशन कर रहे हो उसके लिए बहुत बहुत ऑल द बेस्ट. अच्छे से प्रिपरेशन करो, अच्छा मार्क्स कैरी करो, तब तभी आप लोगों को सबको Admission मिलेगा। guwahati University में पढ़ने का जो भी सपना है आप लोगों का पूरा होगा। जो भी हो, मतलब असम के हो या फिर आउट ऑफ असम के जो भी हो, सबके लिए मैंने ये मैसेज दिया है। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिर मिलेंगे। Bye bye.